पंचायत चुनावों के बीच ये भी अब सामने आ रहा है कि कई जगह चुनाव हारे जीते सरपंचों में विवाद शुरू हो गया है। अब चुनाव आयोग की ओर से डिप्टी कमिश्नर्स को आदेश दिए गए हैं कि वो शैक्षिक योग्यता में जाली प्रमाण पत्रों की शिकायतों और आशंकाओं की जांच करें और अगर जांच में इस तरह की शिकायतें सही पाई जाती हैं तो डिप्टी कमिश्नर सरपंच को निलंबित कर दें। इस आदेश के बाद सोनीपत के गांव बड़वासनी के सरपंच पद के चुनाव में पांच वोटों से हारी संजीता के पति भी आरोप लगा रहे हैं कि वो बोगस वोटों और मशीन का बटन खराब होने की उनकी बार-बार शिकायत पर भी कोई एक्शन नहीं लिया गया।
एक तो सबसे बड़ा एतराज़ मेरा ये है कि मेरी जो मशीन है उसका मेरा बटन खराब रहा। कम से कम ये मानो कि तीन चार घंटे तो मेरा बटन बंद रहा है। मैं बार बार ऑब्जेक्शन करता रहा, बार बार प्रशासन को बोलता रहा, लेकिन मेरी कोई सुनवाई नहीं हो पाई। वहाँ पर प्रेस वाले आए तो उन्होंने उसके बाद वो मशीन चेंज कराई है। और वहाँ पे मेरे से जो संजीता से और तीन और कैंडिडेट थे, तो चारों कैंडिडेटों को बोला कि साइन लिए गए, ये लेटर लिखवा के लिए गए कि हम ये मशीन चेंज कर रहे हैं और अब आपकी छः मशीनों की बजाय सात मशीन होंगी और गिनती जो काउंटिंग होगी वो सात मशीनों की होगी। लेकिन जो काउंटिंग हुई तो वही छः मशीनों की काउंटिंग कर दी। और मैंने उस टाइम भी ऑब्जेक्शन किया तो उन्होंने बोला कि ये इसी में एडजस्ट कर दी गई है मशीन।
शरारत बिल्कुल फर्जी वोटें हुए उसमें। देख, एक व्यक्ति की दो दो वोटें अलग अलग वार्ड में, वे पाँच छः हमारे पास प्रूफ है, नाम भी बता सकता हूँ मैं आपको, उनका डबल डबल वोट डाली गई अलग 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 वार्ड में।
गौरतलब है कि सरपंच पद की उम्मीदवार रही संजीता और उसके पति अब इलेक्शन कमीशन के यहां और जरूरत पड़ी तो कोर्ट में याचिका डालेंगे कि उन्हें साजिश करके हराया गया है, उन्हें इंसाफ दिलाएं।
पहले तो मैं इलेक्शन कमीशन के का दरवाज़ा खटखटाऊंगा और उसके पास अपनी शिकायत लेके जाऊंगा। अगर वो नहीं मानते तो फिर मैं आगे कोर्ट का रास्ता, वो तो देखो फाइनल।
मेरे फादर की डेथ 2018 में हुई है, उसका भी नाम इस वोटर लिस्ट में है। मेरे ताऊ दो साल पहले एक्सपायर हुए, उनका भी इस वोटर लिस्ट में नाम है।
और भी बहुत से बंदे हैं जिनका नाम है।
मेरी माता।
यहाँ जो कर्मचारी है वो को वो नहीं देख रहे, कागज कार्रवाई नहीं, अपनी खाना पूर्ति करी और चल पड़े।
निष्पक्ष चुनाव कैसे हो सकता है?
तो जब डबल डबल वोटर इसमें है, मरे होना की भी लिस्ट इसमें आ रही है, नाम आ रहे हैं वोटर लिस्ट में, तो निष्पक्ष चुनाव कैसे होंगे?
चूंकि सरपंची पद गांव की चौधर मानी जाती है और मूंछ का सवाल होता है, इसलिए गांव बड़वासनी से सरपंच पद का चुनाव जीती शीला का परिवार अब आरोपों पर पलटवार कर रहा है।
हारने के बाद कुछ तो बहाना चाहिए। जो गांव का जो जनादेश था वो आ गया सामने, वो तो हमने पता नहीं जी। बोगस वोटिंग तो वो प्रशासन जाने कौन सी हुई, हमने तो पता ही नहीं उसके बारे में कौन बोगस हुई है नहीं हुई है।
गौरतलब है कि हरियाणा में सरकारी नौकरियां पाने के बाद कई आवेदकों के फर्जी शैक्षिक प्रमाण पत्र पकड़े जाते हैं। अब सरपंची पद के चुनाव में भी ऐसी शिकायतें लगातार मिल रही हैं। शिकायतें ही नहीं मिल रही, ऐसे केस भी सामने आ रहे हैं। सहयोगी श्रीनिवास के साथ Devendra Kathoria, total news, Panipat bureau.